हेलो एवरीवन, सो आज के वीडियो में हम देखने वाले disorders of circulatory system. तो as per exam point of view से और क्लिनिकल पॉइंट ऑफ व्यू से और एक फ्यूचर डॉक्टर होने के नाते तुम्हें ये डिजीज़ के बारे में जानना ज़रूरी है। एक जो बुक में दिया है चार चार लाइन पाँच पाँच लाइन, ये तो तुम रट लोगे, ओके, कोई समझाने से भी समझ आ ही जाएगा, बट ये सारे चीज़ें जो है ना तुम्हें डेली लाइफ में देखने को मिलेंगे, ओके। तो ये सारे चीज़ें पढ़ना ज़रूरी है और थोड़ा डिटेल में जाकर, डिटेल मतलब यार कोई ज़्यादा नॉलेज याद करने वाला चीज़ नहीं, थोड़ा कंसेप्ट होगा, उस कंसेप्ट को सब सिर्फ समझना है तुम्हें। जब उस कंसेप्ट को तुम, तुम समझोगे तो तुम लाइवली कोई पेशेंट को ऐसे देखोगे तो तुम्हें ये चीज़ समझ आएगा अभी से ही। तो ये तुम्हें मेडिकल लाइफ में तुम्हें बहुत यूज़ होगा अभी से ही, ओके ओके। तो सबसे पहले हम टॉपिक पढ़ने वाले HYPERTENSION के ऊपर। तो चार डिजीज़ हमने एनसीईआरटी में दिए गए हैं, hypertension, coronary artery disease and third angina pectoris and fourth one is heart failure, okay. तो सबसे पहले हम HYPERTENSION के बारे में देखते हैं। तो कोई भी पैथोलॉजिकल डिजीज़ हो, कोई भी पैथोलॉजिकल डिजीज़ हो, जैसे कि सेकंड वन जो है coronary artery disease, पहला जो hypertension, heart failure, okay, angina pectoris, ये जो नाम के नाम से ही, उस नाम से ही हमें उसका आधा आधा जो पैथोलॉजिकल कंडीशन है वो हम उसके नाम से ही पता चल जाता है। तो यहाँ पे देखो HYPERTENSION, तो हाइपर का मतलब तो तुम्हें पता ही होगा कि ज़्यादा, हाइपर, ओके, और टेंशन मतलब प्रेशर, तो इसका मतलब high blood, high blood, blood pressure. Blood pressure का मतलब तुम्हें पता ही होगा, ओके, जो भी प्रेशर अपने आर्टरीज के अंदर होता है, ब्लड का जो प्रेशर होता है, पर्टिकुलर प्रेशर, उस प्रेशर के थ्रू एक पर्टिकुलर प्रेशर पे ही उस ब्लड को फ्लो करना चाहिए, ना कि ज़्यादा कम। अगर कम हो गया तो हाइपोटेंशन हो जाएगा, ओके, हाइपोटेंशन हो जाएगा। बोलते हैं ना कि BP डाउन हो गया यार, चक्कर आ रहा है, मतलब उठ नहीं पा रहा हूँ, तो बहुत दिनों तक खाना नहीं खाएंगे, डिहाइड्रेशन हो जाएगा। ज़्यादा डायरिया होता है, डायरिया मतलब सुबह से पाँच छः बार, दस बार, पंद्रह बार डायरिया होता है, तब उनको HYPERTENSION देखने को मिलता है, क्योंकि ज़्यादा वाटर लीक आउट हो जाता है तो डिहाइड्रेशन देखने को मिलता है, उस कंडीशन में HYPERTENSION देखने को मिलता है, ओके। तो blood pressure जो है पूरा डाउन हो जाता है। और HYPERTENSION हमें एक, अ, अंडरलाइंग कॉजेज़ के वजह से या और कोई, कोई मतलब पर्टिकुलर फैक्टर्स के वजह से ये हमें HYPERTENSION देखने को मिलता है, ओके। तो HYPERTENSION का मतलब हाई blood pressure, जो नॉर्मल, सबसे पहले हम नॉर्मल blood pressure के बारे में बात कर लेते हैं, ओके। नॉर्मल blood pressure कितना होता है ये तुम याद कर लो, अभी से रट लो, ओके। 120 बाई 80, 120 जो होता है वो सिस्टोलिक blood pressure होता है, एंड ये जो नीचे वाला होता है डायस्टोलिक blood pressure होता है। तो ये systolic blood pressure and diastolic blood pressure क्या होता है, बुक में दिया है। सिस्टोलिक blood pressure मतलब पंपिंग, पंपिंग प्रेशर, और ये वाला रेस्टिंग और इस चीज़ को मैं समझाता हूँ। और जो मशीन जब तुम क्लिनिक में जाओगे तब डॉक्टर चेक करते हैं ब्लड प्रेशर, तो वो मशीन को क्या नाम देते हैं? बीपी मशीन बोलते हैं नॉर्मली सभी। तो एक्चुअली उस मशीन का नाम होता है स्पिग्मोमैनोमीटर। ओके, क्या नाम होता है? स्पिग्मोमैनोमीटर। अभी तुम फ्यूचर में मेडिकल कॉलेज में जाओगे तो तुम्हें वाइवा में मतलब स्टार्टिंग में पूछेंगे कि इस डिवाइस को क्या बोलते हैं, तो तुम अभी से ही जान लोगे। थोड़ा बोलने में थोड़ा थोड़ा प्रॉब्लम हो सकता है, स्पिग्मोमैनोमीटर बोलते हैं। तो अगर तुम याद रखोगे तो वहाँ पे तुम्हें थोड़ा समझ आ जाएगा। ओके, और वो स्पिग्मोमैनोमीटर कैसा होता है तुम्हें दिख पता ही है। ओके ओके, स्पिग्मोमैनोमीटर होता है। और ये वाला जो है हाथ पे बांधा होता है, ये जो कफ्स जो होते हैं वो हाथ पे बांधे रहते हैं। ओके, तो यहाँ पे ये जो मर्क्यूरी जो है वो ऊपर फ्लक्चुएट हो जाता है। तो नॉर्मल ब्लड प्रेशर जो सिस्टो, अभी मैं बताता हूँ सिस्टोलिक, मैं तुम्हें सिखाता हूँ कि ब्लड प्रेशर कैसे चेक करते हैं। देखो ये जो इसको है दब, पहले इस कप्स को बाँध देने का हाथ पे, यहाँ पर, यहाँ पर बांधते हैं। ये जो है इसके ऊपर वन इंच ऊपर, ओके, वन इंच ऊपर यहाँ से यहाँ बांधते हैं। वन इंच ऊपर बांधने के बाद यहाँ पर, यहाँ पर स्टेथोस्कोप रख के चेक करते हैं। ओके, यहाँ पर स्टेथोस्कोप रखना पड़ता है। ओके, पहले यहाँ पे पंप करते रहते हैं, पंप करते रहते हैं एक पर्टिकुलर प्रेशर पर, एक पर्टिकुलर प्रेशर पर अगर उसका नॉर्मल ब्लड प्रेशर होगा तो वो 120 पर आकर रुक जाएगा। ओके, एक वन ट्वेंटी के आसपास आकर रुक जाएगा। ओके, ये रुक, ये पूरा मतलब बल्ज हो जाएगा, उसके बाद वहाँ पर रुक जाएगा, उससे ज़्यादा हम फोर्स प्रेशर नहीं दे सकते, तो यहाँ पे रुक जाएगा। और जो जो आर्टरी के, अब ये हम ब्लड प्रेशर कौन से आर्टरी का चेक कर रहे हैं, इस आर्टरी का नाम ब्रेकियल आर्टरी। याद करने की कोई ज़रूरत नहीं, एग्जाम में पूछते नहीं, बस मैं बता रहा हूँ। ब्रेकियल आर्टरी, इस ब्रेकियल आर्टरी अगर यहाँ पे हार्ट है, हार्ट है, हार्ट जो है right vent, right atrium, right ventricle, left atrium, left ventricle, left ventricle to through aorta के थ्रू यहाँ पे आया ब्लड। तो ये सिस्ट, सिस्टोल किया, सिस्टोल मतलब पंप किया, ब्लड को पंप करते ही ब्लड जो है यहाँ से यहाँ तक आया, और बट यहाँ पे आ रहा है, बट हमने यहाँ रोक के रखा है। ओके, रोक के रखा है मतलब हार्ट जो है पंप किया, उसको ब्लड को हमने रोक के रखा, तो वो सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर पंपिंग, जो पंप किया हुआ प्रेशर को हमने रोक के रखा, तो वह पंपिंग ब्लड प्रेशर। ओके, फिर हम धीरे धीरे यहाँ पे एक नॉट होता है, उसको हम धीरे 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 रिलीज़ करते जाएंगे, रिलीज़ करते जाएंगे। बट यहाँ पे स्टेथोस्कोप रखेंगे, ओके, धीरे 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 रिलीज़ करते जाएंगे और धीरे धीरे ये वाला मर्क्यूरी वाला जो पार्ट है ये धीरे धीरे डाउन होता जाएगा, ओके। बट एक पर्टिकुलर स्टेथोस्कोप पे हमें सुनाई देगा, यहाँ पे झप करके एक आवाज़ आएगा, एक पर्टिकुलर आवाज़ आएगा, इसका मतलब ब्लड जो है वो यहाँ से नीचे फ्लो होना चालू हो गया, ओके, नीचे फ्लो होना चालू हो गया। तो जैसे ही वो आवाज़ जब हमें सुनाई देती है, वो आवाज़ जब सुनाई देती है, कोई कोई डॉक्टर स्टेथोस्कोप यूज़ नहीं करते, यहाँ रेडियल आर्टरी पकड़ कर ही उनको समझ आ जाता है, ओके, वो फील करके वो पकड़ लेते हैं कि डायस्टोलिक प्रेशर कितना होता है। तो जब धीरे धीरे जो ब्लड अचानक से हमें आवाज़ जो सुनाई देती है, उस जहाँ पर वो आवाज़ सुनाई देती है वो प्रेशर जो है जिसका नॉर्मल होता है वो 80 के पास वो दिखता है। तो ये 120 जो है सिस्टोलिक blood pressure हुआ और 80 जो है डायस्टोलिक blood pressure, समझ आ गया, ओके। ये इस तरह हम blood pressure को चेक करते हैं, ओके। तो थोड़ा ध्यान दोगे तो ये तुम्हें मतलब नॉलेज जैसा रहेगा, तो तुम किसी के पास जाके बोल भी सकते हो कि इस तरह blood pressure को चेक करते हैं, तो अभी बहुत ईजी है, ओके। तो ये हुआ HYPERTENSION के बारे में। हाँ, जब HYPERTENSION हम तो नॉर्मली डिस्कस कर रहे थे, जब 140 या 90 के ऊपर, ऊपर चला गया तो उसको हम HYPERTENSION कंडीशन बोलते हैं। ये बहुत सारे कंडीशन में देख सक-, देखने को मिल सकता है। देखो ninety percent, 90% केसेस में ना कोई रीज़न नहीं रहता HYPERTENSION क्यों है, कोई रीज़न ही नहीं रहता। एज फैक्टर भी हो सकता है, ओबिसिटी भी हो सकता है, ओके, और कोई एज फैक्टर भी हो सकता है। तो बहुत सारे कंडीशंस हो सकते हैं जिनका कोई रीज़न नहीं है क्यों इसको HYPERTENSION है। बट जैसे कि कोई हाँ, मतलब कोई रीनल पैथोलॉजिकल कंडीशन है, ओके, उस ऐसे सब कंडीशन में क्या है, 10% ऑफ कंडीशन में, उन कंडीशन में HYPERTENSION हमें देखने को मिलता है, ओके। तो 90% ऑफ केसेस में हमें रीज़न पता नहीं रहता कि क्यों HYPERTENSION है। तो 140 और 90, 140 जो है सिस्टोलिक blood pressure और 90 जो है डायस्टोलिक blood pressure, इस चीज़ के ऊपर जब जाएगा इसको हम तब हम HYPERTENSION कंडीशन बोलते हैं। और इस तरह हम blood pressure को चेक करते हैं, ओके। तो इस मशीन को क्या बोलते हैं, स्फिग्मोमैनोमीटर बोलते हैं। तो हम आई होप तुम्हें ये HYPERTENSION वाला टॉपिक समझ आ गया होगा। तो हम नेक्स्ट टॉपिक पर चलते हैं, coronary artery disease. तो अब हम देखने वाले coronary artery disease. तो coronary artery disease में क्या होता है, सी ए डी करके भी हमें एनसीईआरटी में सा-, एनसीईआरटी से ही ले रहा हूँ टॉपिक। तो कोरोनरी नाम से ही पता चल रहा है coronary artery disease. कोरोनरी मतलब जो artery, artery which supplies blood to the, अब अपनी बॉडी के हर एक पार्ट तक ब्लड कौन पहुंचाता है? हार्ट पहुंचाता है। बट हार्ट को काम करने के लिए भी ब्लड चाहिए ना, हार्ट को काम करने के लिए भी ऑक्सीजन चाहिए। और ऑक्सीजन कहाँ से मिलता है? ब्लड के थ्रू मिलता है। ब्लड के अंदर आर आर बी सी जो होते हैं वो ब्लड को, ऑक्सीजन को उठा के लेकर आते हैं और जो जो सेल्स को चाहिए वो वो सेल्स को देते हैं। और साथ में जो सेल्स सी ओ टू बनाते हैं उस सी ओ टू को ब्लड के अंदर लेके फिर लंग्स के थ्रू वो सी ओ टू जो है निकल जाता है। ये नॉर्मल अपने बॉडी का फिजियोलॉजिकल कंडीशन है। तो हार्ट को पंप करने के लिए भी उसको एक एनर्जी चाहिए, एनर्जी चाहिए, ब्लड सप्लाई चाहिए। तो उस ब्लड सप्लाई को प्रोवाइड करने वाला कौन है? वो है coronary आर्टरीज। तो ब्लड के ऊपर, ब्लड के तीन लेयर्स होते हैं ना, ब्लड के सॉरी हार्ट के तीन लेयर्स होते हैं, हार्ट के तीन लेयर्स होते हैं, ओके, हार्ट के तीन लेयर्स होते हैं। सबसे ऊपर वाला लेयर इपी, एपिकार्डियम, और बीच वाला जो लेयर है ये पूरा, इसको मायोकार्डियम, और ये जो अंदर वाला जो लेयर है endocardium, epicardium, myocardium and endocardium. तो इस एपिकार्डियम जो ऊपर वाला है, इस सरफेस पर कुछ आर्टरीज होते हैं, small small arteries, arteries present होते हैं, वो हार्ट के ऊपर इस तरह स्प्रेड होकर रहते हैं। तो वो आर्टरीज जो है अपने हार्ट के हार्ट मसल्स को, ओके, मायोकार्डियल टिश्यूज़ को जो है ब्लड सप्लाई देते हैं, और उस ब्लड सप्लाई के वजह से ही अपना हार्ट जो है पंप करता है, ओके। तब उसको एनर्जी मिलती है, ऑक्सीजन मिलती है, तब जाके वो पंप करता है। तो coronary artery disease में क्या होता है कि coronary artery, जो आर्टरीज हार्ट को सप्लाई करते हैं, डिजीज़, उन आर्टरीज का डिजीज़ हो गया। तो आर्टरीज के अंदर कैसे डिजीज़ होता है? तो सबसे पहले जब भी आर्टरीज का डिजीज़ का नाम है, कोई आर्टरी का डिजीज़ का नाम है, हाँ, हाँ हमको एक और बात, हार्ट को जो सप्लाई करती है वो आर्टरी का नाम हमने coronary artery दिया। ऐसे हर एक ऑर्गन का, जैसे कि किडनी को जो सप्लाई करती है आर्टरी, उसको हम रीनल आर्टरी बोलते हैं, और जो लीवर को सप्लाई करते हैं हिपैटिक आर्टरी बोलते हैं, ओके, मेसेंट्रिक आर्टरी जो इंटेस्टाइन को सप्लाई करते हैं। ऐसे ऐसे जो ऑर्गन का जो सिस्टम है ना, उस हिसाब से आर्टरी का नाम दिया। तो हार्ट को जो सप्लाई करते हैं उस उन आर्टरी को, उन आर्टरीज को हम coronary आर्टरीज बोलते हैं, ओके। तो जब भी आर्टरीज की जो पैथोलॉजिकल कंडीशन की बात है तो, तो तब तुरंत ही तुम्हारे दिमाग में कौन सा क्या आना चाहिए, atherosclerosis, atherosclerosis अच्छे से atherosclerosis. तो atherosclerosis, atherosclerosis कंडीशन में क्या होता है, जो आर्टरी जो रहता है, आर्टरी, ये आर्टरी को हमने जूम किया, इसको हम बोलते हैं ल्यूमन, ल्यूमन, इसको हम बोलते हैं ल्यूमन। ये जो अंदर वाला जो पार्ट है एंडोथीलियल, एंडोथीलियल सेल्स और ट्यूनिका इंटीमा, इंटीमा भी बोलते हैं। ये सब बुक में दिया है, एनसीईआरटी में दिया है। इसको हम एंडोथीलियल सेल्स बोलते हैं, उसको ट्यूनिका इंटीमा बोलते हैं, tunica media, tunica, tunica externa, ये सारे दिए हैं एनसीईआरटी में। इसीलिए मैं अभी मतलब टॉपिक के हिसाब, टॉपिक के साथ में मैं ये चीज़ लिखवा दूँगा तो तुम्हें वापस अलग से वो टॉपिक पढ़ने की जरूरत नहीं। अभी तुम नोट्स बना रहे हो तो ये डायग्राम बना लिया, एंडोथीलियल सेल्स होते हैं, एंडोथीलियल सेल्स को हम और क्या नाम से बुलाते हैं, ट्यूनिका इंटीमा। तो तुम्हें बार बार दूसरी जगह जाने की जरूरत नहीं, यहाँ पे ये टॉपिक के साथ साथ ये वाला चीज़ भी तुम्हें रिविजन हो रहा है। तो इसी तरीके से हमें पढ़ना चाहिए हर एक। देखो ये एक मतलब ह्यूमन बॉडी, ह्यूमन बॉडी में एक ऑर्गन अपने हिसाब से कभी काम नहीं करता, एक ऑर्गन दूसरे ऑर्गन के लिए काम करता है, वो ऑर्गन दूसरे ऑर्गन के लिए काम करता है, ओके। तो इस तरह हमें भी एक ही चैप्टर को लेकर नहीं चलना है। अब ह्यूमन फिजियोलॉजी, ह्यूमन फिजियोलॉजी एक एक चैप्टर को अलग अलग नहीं पढ़ना है, सारे, अ, मतलब respiratory system, CVS system, renal system, सारे इंटरकनेक्टेड और इन सबको कंट्रोल करता है सी एन एस, एंडो, अ, एंडो अपना, अरे ये हार्मोन वाला चैप्टर, ओके, एंडोक्राइन सिस्टम वाला chapter, okay, control and coordination वाला, ये वाले चैप्टर सारे जो है एक दूसरे के साथ कोऑर्डिनेटेड है, तो साथ में पढ़ना जरूरी है। टॉपिक को भी ऐसे ही पढ़ना चाहिए। तो ये जो आर्टरी है, आर्टरी के अंदर जो सेल्स होते हैं उन्हें हम बोलते हैं एंडोथीलियल सेल्स। एंडोथीलियल सेल्स को हम और कौन, और कौन से नाम से बुलाते हैं, ट्यूनिका इंटीमा। तो जो बीच का जो लेयर, अ, जो स-, अ, खाली एरिया है जहाँ के, यहाँ से जो है, यहाँ से जो है ब्लड सप्लाई करते हैं, ये ल्यूमन है, इसको हम काट के इस तरह देख रहे हैं, ओके। तो इस आर्टरी को हमने, coronary artery है, coronary artery, तो कुछ कंडीशन में मतलब समझो पेशेंट जो है वो स्मोकिंग करता है, ज़्यादा फैट कंज्यूम कर रहा है, क्रोनिकली ज़्यादा फैट लेता रहता है, लेता आया है, और उसको जेनेटिकली उनके जेनेटिक इश्यूज में भी पा, पास्ट में उनके फैमिली हिस्ट्री में भी ये कंडीशन देखने को मिल, अगर हुआ तो, ये कंडीशन हुआ तो, तो उस कंडीशन में atherosclerosis, atherosclerosis हमें देखने को मिलेगा। atherosclerosis, स्क्लेरोसिस मतलब deposition, deposition of the fat, deposition of fat, fat बोल सकते हैं, cholesterol, calcium, fibrous, fibrous tissue, ये सारे चीज़ें क्या होते हैं कि यहाँ पर आके डिपॉजिट हो जाते हैं, यहाँ पे आके डिपॉजिट हो जाते हैं, ओके। तो भाई, तो अब तुमने देखा ही होगा कि मतलब एक पाइप है, पाइप जो नॉर्मली पाइप है, अब ये पाइप है, ये पाइप में नॉर्मली ब्लड फ्लो हो रहा है इस तरह, और ये पाइप को मैं ऐसे बीच से दबा दूंगा तो प्रेशर बढ़ेगा या कम होगा? ऑब्वियसली बढ़ेगा। तो इस कंडीशन की वजह से यहाँ पे प्रेशर भी बढ़ जाता है। ओके, तो इस तरह कंडीशन के अगर ओके, तो इस इस कंडीशन में हमें blood pressure भी हाई देखने को मिलेगा। और ये हमें जो स्मोकिंग करता है, कोई कोई पेशेंट स्मोकिंग करता है, ओबिसिटी है, ज़्यादा कोलेस्ट्रॉल कंज्यूम करता है, उन सब कंडीशन में क्या होता है कि coronary arteries पे क्या होता है कि डिपोजिट होना डिपॉजिट होना स्टार्ट हो जाता है। ये लूमन जो है छोटा होता जाता है, छोटा होता जाता है। बट अब यहाँ पे प्रॉब्लम क्या आ जाता है कि मतलब ये कुछ समय तक तो क-, मतलब ठीक है, मतलब चल रहा है, काम चल रहा है, नॉर्मली मैं अपना काम कर रहा हूँ, बैठ रहा हूँ, उठ रहा हूँ, सोच रहा हूँ, ये सब कामों में तो ठीक है। बट तुम कोई फिजिकल एक्टिविटी किए जा रहे हो, मतलब जा रहे हो क्रिकेट खेलने, दौड़ रहे हो, तो उस कंडीशन में क्या होता है कि हार्ट को ज़्यादा पंप करना पड़ता है, ज़्यादा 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 काम करना पड़ता है। बट इतनी छोटे होल में से ज़्यादा ब्लड, ज़्यादा हम पंप करेंगे तो ब्लड जो है वो बहुत ज़्यादा प्रेशर देना पड़ेगा। इस वजह से क्या होता है कि हमें chest pain होना चा-, chest pain होने के चांसेस, angina pectoris बोलते हैं, angina pain, chest pain होने के, chest pain होना चालू हो जाता है। तो हम, हमको उस टाइम पर रेस्ट लेना पड़ता है। और बट जब, अ, मतलब ये जो, ये जो कंडीशन है, ये जो कंडीशन है, ये बढ़ता जाता है, ये बढ़ता जाता है, तो मतलब एक पर्टिकुलर कंडीशन में मतलब थर्टी फोर्टी परसेंट जो लूमन बढ़ जाएगा, म-, पूरा भर जाएगा, तो, तो यहाँ पे ब्लड जो है वो हाई प्रेशर के साथ फ्लो होता रहता है। और जब हाई प्रेशर के साथ ब्लड जो है यहाँ से फ्लो हो रहा है, मतलब यहाँ पे देखो, यहाँ पे अपना atherosclerosis बन गया, ओके, तो ब्लड जो है यहाँ से फ्लो हो रहा है, इस कंडीशन को हमको हम atherosclerosis बोलते हैं, ओके। तो इस यहाँ से ब्लड जो है वो फ्लो हो रहा है, तो एक पर्टिकुलर टाइम पे ये जो फ्लो ब्लड, जो फ्लो है यहाँ पे, ये जो पूरा कौन सा कौन, कौन किसका deposition, fat, cholesterol, calcium, fibrous tissue का डिपॉजिट होके रखा है, तो ब्लड बहुत फास्टली फ्लो हो रहा है। तो एक पर्टिकुलर टाइम पे क्या होता है कि ये जो, ये जो चीज़ है, ये ऐसे ब्लड फ्लो हो रहा है, तो ये जो डिपॉजिट हुआ जो भी चीज़ है ये यहाँ से उखड़ जाएगा, ब्लड के अंदर मिक्स हो जाएगा। और उस समय में क्या होगा कि मतलब ब्लड के अंदर जो प्लेटलेट्स है, ओके, जो क्लॉटिंग फैक्टर, फैक्टर्स है, वो क्या समझेंगे भाई, यहाँ पे आर्टरी का कोई डी, मतलब कुछ इंजुरी हुआ है, आर्टरी का इंजुरी हुआ है, तो इंजुरी हुआ है तो क्या करेगा वो प्लेटलेट्स, थ्रोम्बिन, वो सारे चीज़ें आके यहाँ पे डिपॉजिट होना चालू करेंगे, डिपॉजिट होना चालू करेंगे। तो डिपॉजिट होते जाएंगे तो एक यहाँ पे जो, अ, डिपॉजिट होते जाएंगे तो यहाँ पे जो स्पेस है पूरा भरने लग जाएगा, वो प्लेटलेट्स है भाई पूरा मतलब कवर अप कर देंगे, तो यहाँ पे पूरा जो है भर जाएगा, तो यहाँ पे ब्लड सप्लाई होने का पूरा स्पेस ही कम हो जाएगा। तो उस कंडीशन में हमें, अ, हार्ट, HEARTATTACK देखने को मिलता है, myocardial infraction बोल सकते हैं। इस कंडीशन में यहाँ का जो, यहाँ से ब्लड आ रहा है तो यहाँ से ब्लड हार्ट को ब्लड पहुँच ही नहीं, एक पर्टिकुलर पार्ट का जो हार्ट का एक पर्टिकुलर पार्ट का जो है वहाँ तक ब्लड पहुँचेगा ही नहीं। तो तो यहाँ का जो भी हार्ट का जो भी पार्ट है, यहाँ का पूरा टिश्यू जो है डेड हो जाएगा, मर जाएगा। तो यहाँ का डेड हो जाएगा तो वो पंप ही नहीं कर पाएगा, तो पंप ही नहीं करेगा तो हार्ट डेड हो जाएगा, तो वो पेशेंट तुरंत ही मर ही जाएगा। ओके, तो उस कंडीशन में कुछ ऐसे मेडिसिन, मेडि, कुछ ऐसे तुरंत ही मेडिसिन देते हैं जो मेडिसिन जो है ब्लड को थिन बनाते हैं। ब्लड को थिन मतलब जो थिक ब्लड था, मतलब जो प्लेटलेट्स के साथ यहाँ थिन था, इसको डायरेक्ट थिन बनाता है, इसको पूरा निकाल देगा। कुछ मेडिकेशंस होते हैं, ओके, तो उन मेडिकेशन जो है वो थिन कर, ब्लड को थिन करते तुरंत ही ये निकल जाएगा। उस निकल, निकल जाने की वजह से जो है वो ब्लड जो है नॉर्मली, अ, फ्लो होना चालू करेगा, तब हार्ट तक ब्लड पहुंचेगा, तो हार्ट भी अपना नॉर्मल काम करने लग जाएगा। तो atherosclerosis coronary artery disease में जो HEARTATTACK हमें ज़्यादातर देखने को मिलता है, जिसको myocardial infraction भी बोलते हैं। इंफ्रैक्शन का मतलब क्या होता है कि टिश्यू डेड, जो हार्ट का जो टिश्यू है वो डेड हो जाता है, मर जाता है। ओके, ओके, थोड़ा मतलब तुम्हें, अ, डिटेल में ऐसा लग रहा होगा कि मतलब ये सारे क्या चीज़ ऐसा पढ़ा रहे हैं, मतलब ये फालतू ये सब कोई काम का नहीं है, बट लिटरली मैं कह रहा हूँ ये फ्यूचर में तुम तो कोई भी, तुम कोई भी डिग्री कर लो, तुम नर्सिंग भी कर लो, ये चीज़ तुम्हें काम आने वाली है। कोई भी मेडिकल के रिलेटेड कोई भी, मतलब तुम, अ, तुम मेडिकल भी खोल के बैठे हो ना, तो ये चीज़ तुम्हें काम आना है, काम आएगा। क्योंकि ये जो है वो मैंने बोला ना सेवेंटी परसेंट, सेवेंटी परसेंट जो है पूरे वर्ल्ड में ये, अ, हार्ट के प्रॉब्लम्स के वजह से जो है वो डेथ होते हैं, ज़्यादातर इनके वजह से होते हैं। कुछ शॉक खा लिया, कुछ इमोशनल शॉक मिल गया, तुरंत ही वो चेस्ट पकड़ के बैठ गए भाई, मतलब बेटी, अ, मतलब किसी के साथ भाग गई, तुरंत ही उसके पिताजी चेस्ट पकड़ के बैठ गए, तुरंत ही angina pain होना चालू, मतलब chest pain होना चालू हो जाएगा। तो ये सारे कंडीशन जो है इसके साथ रिलेटेड है। तो ये चीज़ें हमें थोड़ा थोड़ा मतलब पेशेंट्स के साथ थोड़ा डिटेल ही पढ़ेंगे। क्या इसमें क्या याद करने वाले, coronary artery disease मैंने बताया, coronary artery disease का नाम क्यों आया है वो भी मैंने बताया, क्योंकि हार्ट को सप्लाई करते हैं वो, इसीलिए उसको coronary artery disease. तो coronary artery में कोई डिजीज आया, कौन सा डिजीज है? atherosclerosis। atherosclerosis एक कंडीशन है, not a disease, एक कंडीशन है जो coronary arteries में देखने को मिलता है। Not only coronary arteries, बहुत सारे आर्टरीज में हमें देखने को मिलता है, बट मैक्सिमम बा, बा, बाकी दूसरे कोई आर्टरीज में देखने को मिलेंगे तो वहाँ पे कौन सा इस्चेमिया हो जाएगा, ब्लड सप्लाई कम हो जाएगा, तो वो हम उसको उस चीज़ को क्लियर कर सकते हैं। बट हार्ट पे हो रहा है, जो पू-, जो चीज़ पूरे बॉडी को पंप कर रहा है, पूरी बॉडी को ब्लड सप्लाई दे रहा है, वहीं पे हुआ है, तो हार्ट ही बंद हो जाएगा, पूरा बॉडी में, पूरा बॉडी का मतलब बॉडी को ब्लड सप्लाई होना ही बंद हो जाएगा, तो डेड हो जाएगा पर्सन जो है, मर जाएगा। तो वही सिंपल सी बात है। इस तरह बनकर जो है वो atherosclerosis जो है ग्रो होकर, प्लेटलेट्स की वजह से ग्लो, ग्रो होकर जो पूरा ब्लड सप्लाई रोक देते हैं और पेशेंट जो है टपक जाता है। ओके, तो ये हुआ coronary artery disease के बारे में। हम नेक्स्ट, नेक्स्ट डिजीज पढ़ेंगे angina, जो इसके साथ ही रिलेटेड है, angina pectoris. तो हम angina का मतलब क्या होता है कि हाँ, तो इस कंडीशन में अगर ये ऐसा कुछ कंडीशन हो रहा है, बहुत देर तक पेशेंट ऐसे ही, अ, chest pain को सह रहा है, मतलब उसको पता भी नहीं चल रहा कि ये मतलब चेस्ट मतलब मुझे कोई हार्ट के कंडीशन का ऐसा कुछ पे कुछ ऐसा प्रॉब्लम हो रहा है, उसको पता ही नहीं है। तो ये जो blood pressure या इतना हाई हो जाएगा तो हमें ब्रेन स्ट्रोक देखने को मिलता है। HYPERTENSION में मैंने बताया नहीं, बट अभी बता रहा हूँ, HYPERTENSION में हमें किडनी, किडनी फेलियर हो, होने के चांसेस है, ब्रेन स्ट्रोक देखने के चांसेस है, बहुत सारे कंडीशंस हमें, ये बहुत इमरजेंसी, इमरजेंसी कंडीशन है। पेशेंट को तुरंत ही हॉस्पिटल ले जाना पड़ता है, तुरंत ही इमरजेंसी वार्ड में शिफ्ट किया जाता है, तुरंत ही उन, उसके ऊपर काम करना चालू कर देते हो। तो हम चीज़ों को जितना क्लिनिकली रिलेट, ये ह्यूमन फिजियोलॉजी है भाई। एक मीम्स भी आते हैं ना कि मतलब ह्यूमन फिजियोलॉजी पढ़ने के बाद नीट एस्पिरेंट अपने आप को डॉक्टर फील करने लग जाता है, तो वो सच है। मतलब इतने तुम इसके साथ मतलब क्लिनिकली रिलेट करके पढ़ोगे तो तुम्हें ह्यूमन फिजियोलॉजी बहुत आसान हो जाएगा। मतलब, मतलब ह्यूमन फिजियोलॉजी हर चैप्टर, हर चैप्टर से दो क्वेश्चन भी पकड़ के चलो तो सात चैप्टर, तो तुम्हारे दस क्वेश्चन, चौदह क्वेश्चन हो रहे, दस मिनिमम दस, मतलब दस इंटू फोर, तो मतलब दस क्वेश्चन तो तुम्हारे आस आस मतलब फिक्स हो जाएँगे तुम्हारे आना, पूरा कंसेप्ट ही क्लियर हो जाएगा। दस क्वेश्चन तुम्हारे फिक्स रहेंगे, सही होना। तो इतने मतलब डिटेल नहीं है, इतना कंसेप्ट क्लियर होना ज़रूरी है, ओके, क्योंकि ये ह्यूमन के बारे में, तो तुम आगे जाओगे तो ह्यूमन फिजियोलॉजी, ह्यूमन पैथोलॉजी, ये सारी चीज़ें पढ़ोगे, ओके। ओके, तो हम नेक्स्ट टॉपिक पढ़ने वाले थे angina. Angina, तो angina में क्या होता है कि angina मतलब इसको हम और नाम से बुलाते हैं angina pectoris, और नाम से बुलाते हैं angina pectoris. अब देखो ये भी एक पैथोलॉजिकल कंडीशन, इसका भी मैं नाम डिकोड कर दूँ। देखो angina का मतलब होता है chest pain, angina का मतलब होता है, एनसीईआरटी में दिया ये चीज़। और पेक्टोरिस क्यों नाम दिया है, जो चेस्ट, ये जो चेस्ट है, ये जो चेस्ट है, ये यहाँ पे जो मसल है उस मसल को हम बोलते हैं पेक्टोरालिस, ओके। पेक्टोरालिस के दो मसल होते हैं, एक तो pectoralis major, pectoralis minor. Minor जो है अंदर की तरफ होता है, मेजर जो है जो बाहर जो है, ये जो है बाहर वाला उसको मेजर बोलते हैं, छो-, छोटा वाला जो माइनर है वो अंदर की तरफ होता है थोड़ा, ओके। तो ये सब तो मैं बस मैं बता रहा हूँ, सुन लो, ये चीज़ सुनने वाली बात है। तो पेक्टोरालिस मसल है, मसल, तो chest pain on the pectoralis muscle. ये angina pectoris हमें देखने को मोस्टली कौन से कंडीशन में देखने को मिलता है पता है? मतलब एक, अ, शादी हो रही है तो शादी में मतलब बुलाया चलो दुल्हन को लेके आ जाओ, तो तुरंत ही पता चलता है कि दुल्हन तो भाग गई किसी के साथ। तो दुल्हन का जो भी मतलब वो लड़की का जो भी पापा होगा तुरंत ही हाथ पकड़ के उधर ही बैठ जाएगा, उसकी मम्मी हो या पापा हो या दादा कोई भी हो, तुरंत ही हाथ पकड़ के बैठ जाएगा। तो chest pain जो आता है ना, sudden emotion attack, emotional attack, अ, मतलब बहुत देर तक खेल लिया कुछ और तुरंत ही चेस्ट पकड़ के बैठ गए, यार बहुत गंदा वाला दर्द हो रहा है, मतलब पूरा ये जो चेस्ट पूरा एरिया दर्द होने लग जाएगा, शोल्डर पेन, कभी रिफर्ड पेन, जॉब यहाँ ये पूरा दर्द होने लग जाएगा, बहुत गंदा वाला दर्द। तो angina pectoris एक ऐसा पेन है जब angina pectoris का मतलब उस आर्टरी में क्या होता है कि आर्टरी में जो coronary artery है, coronary artery में पहले से ही atherosclerosis का कंडीशन डेवलप हो चुका है, बट इतना भी सीवियर नहीं कि भाई वो डायरेक्ट मर जाए, बट atherosclerosis तो है, यहाँ पे ब्लड फ्लो तो हो ही रहा है, ब्लड फ्लो तो हो ही रहा है, बट, बट ये बंदा अचानक से कुछ इमोशनल अटैक, मतलब शॉक में आ गया, मतलब वो उसके बॉडी के एड्रेनलिन ये सारे, वो एकदम मतलब एक इमोशनल अटैक हुआ है उसके ऊपर, तो उसके बॉडी का blood pressure तो पूरा हाई गया। तो इस कंडीशन में हार्ट जो है fast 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 pump करेगा, बॉडी को ज़्यादा मतलब सोच रहा है, दिमाग बहुत बहुत फास्टली सोच रहा है, तो उस कंडीशन में ज़्यादा ब्लड की भी ज़रूरत है। और कोई खेल रहा है, मतलब कोई स्पोर्ट्स में पार्टिसिपेट कर रहा है, उसको ऐसा सब कंडीशन है, बोलते हैं ना कि मतलब बुज़ुर्ग लोग, मतलब पापा जब एज्ड हो जाते हैं तब वो ज़्यादा कूद भी नहीं पाते, सब क्यों कर नहीं पाते, सबकी बात नहीं कर रहा, जो स्मोकिंग करते हैं, जो ज़्यादा कोलेस्ट्रॉल कंज्यूम करते हैं, वो सारे ये वो सारे जो लोग हैं वो ये कंडी मतलब ऐसे फिजिकल एक्टिविटीज़ कम कर सकते हैं, क्योंकि जैसे ही करने के बाद उनको chest pain होना, chest pain होना चालू हो जाता है, क्योंकि हार्ट जो है फास्टली पंप करता है और होल जो है, जो नॉर्मल होल होना था उससे कम हो गया, तो वहाँ से ब्लड जो है पास आउट हो रहा है, वहाँ से ब्लड जो है पास आउट हो रहा है, तो वहाँ पे प्रेशर बढ़ रहा है, तो प्रेशर बढ़ने से जो chest pain हमें देखने को मिलता है, कौन सा chest pain? On the pectoralis muscle, तो इसीलिए हमें इसको angina पेक्टोरिस करके नाम दिया है। ओके, तो ये हुए तीन डिजीज। ओके, और हम फोर्थ वाला पढ़ेंगे, HEART FAILURE। ये जो angina पेक्टोरिस है ये हमें commonly middle aged elderly elderly लोगों में हमें देखने को मिलता है। ओके, और ये एक्यूट chest pain है। एक्यूट तुम्हें पता है एक्यूट एंड क्रोनिक का मतलब? I hope पता होगा। Acute and chronic, acute and chronic. Acute मतलब जो सडनली, मतलब तुम ऐसे ही बाहर जाके आया, तुम्हें सडनली फीवर हुआ, इट्स एन एक्यूट कंडीशन, और तुम्हें सडनली सर्दी हुआ, छींक छींक बहुत सारे तुमने स्नीजिंग किया और अचानक से नाक से नाक से पूरा पानी पानी निकल रहा है, वो भी एक एक्यूट कंडीशन है। अचानक से तुम्हारा शोल्डर पेन हो रहा है, वो भी एक एक्यूट कंडीशन है। ओके, तो ये सारी चीज़ें जो अचानक से हो रहे हैं ना, उसको हम बोलते हैं एक्यूट कंडीशन। और क्रोनिक का मतलब कई महीनों से जो अपने दादा दादी मम्मी पापा को रहते हैं ना, घुटनों के पेन्स, घुटनों के दर्द, हाथ पैर के दर्द, कमर दर्द, ये सारे जो है वो क्रॉनिक बहुत दिनों से जो है चलता आ रहा है। किसी को माइग्रेन वाला प्रॉब्लम रहता है, माइग्रेन जो है एक हेडेक होता है, एक पर्टिकुलर पार्ट में जो है हेडेक होता है, तो वो एक अचानक से चालू हो जाता है, बट वो कई दिनों से रहता है, वो एक क्रॉनिक कंडीशन है। ओके, तो एक्यूट chest pain होता है, सडनली कुछ इमोशनल अटैक हुआ, बेटी भाई भाग गई किसी के साथ, तो वो चेस्ट पकड़ के बैठ गया, वो एक angina कंडीशन हुआ। तो ये सारे डिजीज जो एक दूसरे के साथ कनेक्टेड, ये atherosclerosis है ना, हर चीज़ में आएगा ही आएगा। इसकी वजह से बहुत सारे प्रॉब्लम होते हैं। स्मोकिंग एक बहुत बड़ा कॉज है atherosclerosis होने का। तो स्मोक मतलब ये, ये जो angina पेक्टोरिस पेशेंट को, जो coronary artery disease patients को हम सबसे पहले यही रिकमेंड करते हैं कि भाई तुम स्मोकिंग रोक दो, सबसे पहले स्मोकिंग रोक दो, स्मोकिंग रोक दोगे तुम्हारे सारे प्रॉब्लम क्लियर हो जाएंगे, वहीं पे आधे प्रॉब्लम क्लियर हो जाएंगे। और तुम अपने फूड पे एक्सरसाइज करो, वर्कआउट करो, ये सारी चीज़ करने से ये जो कंडीशन है, ये सारे कंडीशन नॉर्मलाइज हो सकते हैं। डायबिटिक कंडीशन में भी हमें ये सारी चीज़ें देखने को मिलते हैं। Atherosclerosis कंडीशन, HYPERTENSION, ये सारे डायबिटीज़ में भी हमने को, हमको देखने को मिलते हैं। ओके, तो हम लास्ट वाला जो है HEART FAILURE के बारे में पढ़ रहे हैं। तो HEART FAILURE, HEART FAILURE में क्या, क्या होता है कि यहाँ पे हम देख लेते हैं HEART FAILURE। हाँ हाँ हाँ, यहाँ पे ओके, इतने में हो जाएगा। ओके, HEART FAILURE। तो अभी तुम, तुम हो तो तुम्हारे पेरेंट्स का, तुम्हारे टीचर्स का तुम पर कुछ ना कुछ तो एक्सपेक्टेशंस होगा, क्योंकि ये लड़का इतने मार्क्स लाएगा, ये लड़की इतने नंबर लाएगी। मम्मी पापा का कुछ ना कुछ एक्सपेक्टेशंस होता ही है। अगर ये मार्क्स नहीं लाया तो वो ये हमारे नज़रों में फेल है। ऐसे बहुत सारे पेशेंट्स, पेशेंट्स क्या बोल रहा हूँ, पेरेंट्स, पेरेंट्स जो है वो मानते हैं कि अगर मेरा बच्चा, सब नहीं, बहुत कम लोग होते हैं ऐसे, अ, इतने नंबर नहीं लाए तो वो अपने मन में अपने बच्चों को फेल समझते हैं। तो, तो हार्ट जो है उनके पेरेंट्स का जो डिमांड जो है बड़ी है। पेरेंट्स मतलब बच्चा नीट एग्ज़ाम दे रहा है तो मतलब, अ, डॉक्टर बनेगा, तो डॉक्टर बनते उसको पहले नीट में मतलब मार्क्स को मतलब पहले नीट में मतलब अच्छा सिलेक्शन पाने के लिए five fifty, five hundred, five fifty से भी सिलेक्शन हो जाता था। बट अभी सिक्स हंड्रेड प्लस तो कंपलसरी चाहिए। मतलब रोज़ रोज़ जो डिमांड बढ़ता जा रहा है, ओके, रोज़ रोज़ नम मार्क्स लाने का जो डिमांड है वो बढ़ता जा रहा है। बट यहाँ पर जो बंदा, जो लड़का पढ़ रहा है, जो दो अटेम्प्ट दे के बैठा है, वो तीन सौ चार सौ के ऊपर ला ही नहीं पा रहा, वो छः सौ के छः सौ पे ट्राई मारा। मतलब जब पहले उसने अटेम्प्ट दिया था तो उसको साढ़े मतलब पहले जब उसको जो पहले जब उसने अटेम्प्ट दिया था तब पाँच सौ बीस, पाँच सौ, साढ़े पाँच सौ चाहिए थे। ओके, जब दूसरा अटेम्प्ट दिया पाँच सौ साठ, पाँच सौ अस्सी ऐसा चाहिए थे। बट जब तीसरा अटेम्प्ट दे, देने जा रहा था सब बोल रहे कि छः सौ प्लस चाहिए, छः सौ के, छः सौ प्लस के, छः सौ के अंदर होगा तो, अ, सिलेक्शन नहीं होगा, ऐसा सब। तो मतलब डिमांड बढ़ता जा रहा है, बट ये बंदा उस डिमांड के हिसाब से मार्क्स जो सप्लाई नहीं कर पा रहा है। तो अपने बॉडी में भी कुछ ऐसा कंडीशन देखने को मिलता है, अपनी बॉडी जो है, अ, डिमांड बढ़ जाती है, अपनी बॉडी की जो है ब्लड मतलब डिमांड, अपनी बॉडी की डिमांड बढ़ जाती है, तो हार्ट जो उस डिमांड को कंप्लीट नहीं कर पाता है, वो फेल हो जाता है। उस डिमांड को कंप्लीट करने के लिए वो फेल हो जाता है। मतलब जिस तरह वो लड़का उतने मार्क्स लाने के लिए वो फेल हो जाता है, इसी तरह अपना हार्ट जो है उस डिमांड को पूरा करने के लिए वो फेल हो जाता है। ओके, तो इसीलिए हम उसे HEART FAILURE करके बोलते हैं। ओके, HEART FAILURE। Okay, तो ये, ये ज़्यादातर हमें कौ-, अ, इसको हम, अ, इसको हम कंजेस्टिव HEART FAILURE के नाम से भी बोलते हैं। कंजेस्टिव HEART FAILURE क्यों बोलते हैं? क्योंकि हार्ट का जो है कंजेशन देखने को मिलता है इस HEART FAILURE में, हाँ लंग्स का जो है कंजेक्शन देखने को मिलता है, इसीलिए हम उसको कंजेस्टिव HEART FAILURE के नाम से भी हम जानते हैं।
Congestive heart failure. Okay, I hope तुम्हें ये लेक्चर अच्छे से समझ आया होगा कि ये चारों डिजीज़ है ना, मैं कह रहा हूँ ये चारों डिजीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। जब मैं तैयारी करता था इन डिजीज़ को कभी इतना डिटेलली कभी नहीं पढ़ा था। चार चार लाइन का है, नोट्स बना लिया, दो दो तीन चार लाइन को भी दो लाइन में एक लाइन में कन्वर्ट कर दिया, रट लिया, तो रटने से कोई काम नहीं हुआ। ये इस तरह बढ़ता है atherosclerosis, इस तरह होता है, इस तरह में हार्ट अटैक देखने को मिलता है। और एक बात, हार्ट, HEART FAILURE जो है ना वो एनसीईआरटी में दिया है। HEART FAILURE को हम कार्डियक अरेस्ट से और HEARTATTACK से हम कंपेयर नहीं कर सकते। वो कार्डियक अरेस्ट जो है वो अलग चीज़ है और HEARTATTACK जो है अलग चीज़ है। HEARTATTACK के बारे में मैंने बताया था कि HEARTATTACK में क्या होता है कि हार्ट का जो एक पर्टिकुलर एरिया है वो डेड हो जाता है। वो डेड होने की वजह से हार्ट जो है पंप करेगा ही नहीं, भाई ब्लड पहुँच ही नहीं रहा हार्ट के पास, तो ब्लड पंप कैसे करेगा? खुद को तो चाहिए भाई, खुद को तो मिलने दे, खुद को तो खाने दे, फिर दूसरों को बांटूँगा मैं। खुद को नहीं मिल रहा, हार्ट का टिश्यू जो है डेड हो गया, तो वो HEARTATTACK हुआ। हार्ट कार्डियक अरेस्ट में क्या होता है कि हार्ट जो है वो पंप नहीं कर पाता। ओके, कार्डियक अरेस्ट में जो है हार्ट जो है, अ, पंप नहीं कर पाता, हार्ट का बीटिंग, हार्ट बीट जो है वो पूरा बंद हो जाता है, हार्ट बीट होना बंद हो जाता है। तो उस कंडीशन में, तो उस कंडीशन को HEART FAILURE जो है डिमांड को पूरी तरह पूरा नहीं कर पाता, तो HEART FAILURE देखने को मिलता है, हार्ट फेल हो जाता है, पेशेंट मर जाता है। तो HEART FAILURE, cardiac arrest and HEARTATTACK तीनों अलग-अलग चीज़ें। HEARTATTACK में हार्ट का जो टिश्यू है वो डेड हो जाता है और कार्डियक अरेस्ट में पंप बीट, हार्ट बीट होना बंद हो जाता है और HEART FAILURE में बॉडी का जो ब्लड सप्लाई का जो डिमांड है वो हार्ट जो है वो कंप्लीट नहीं कर पाता है। तो क्या, तो ये हुआ अपना चार इंपॉर्टेंट, ये जो इमरजेंसी कंडीशंस है, ये सारे तुम्हें मैं बार बार बोल रहा हूँ, ये चीज़ तुम्हें आना ही ज़रूरी है, क्योंकि ये सारे, अ, तुम्हें एग्जाम में कंसेप्ट क्लियर करा रहे हैं। देखो पूरा जो अभी तक जितना भी हमने, अ, ब्लड वेसल्स के बारे में पढ़े थे, ECG, cardiac cycle, okay, heart का हमने फिजियोलॉजी पढ़ा, ब्लड का फिजियोलॉजी, हर चीज़ हमें यहाँ देखने को मिला। मतलब पैथोलॉजी एक ऐसा सब्जेक्ट है, आप एनाटॉमी, फिजियोलॉजी, बायोकेमिस्ट्री, एवरीथिंग यहाँ पे आ ही जाता है। जब तुम मेडिकल कॉलेज में जाओगे ये चीज़ तुम सीखोगे, यहीं से सीखते जाओ, क्योंकि, क्योंकि जो है क्या हो रहा है ना कि मतलब रोज़ रोज़ जो है कंपटीशन बढ़ रहा है, कंपटीशन बढ़ रहा है, तो जिसके पास ज़्यादा नॉलेज है, जिसके पास ज़्यादा कॉन्फिडेंस है, वही आगे जाएगा। जो नॉर्मली बैठ के एनसीईआरटी के पीछे ही दौड़ रहा है, रट रहा है, बोलेंगे भाई एनसीईआरटी इंपॉर्टेंट है, एनसीईआरटी इंपॉर्टेंट है, भाई इंपॉर्टेंट है, NCERT is just a guide. उस चीज़, उस एनसीईआरटी के बीचों बीच के बीच के जो लाइन्स हैं वो डायरेक्ट एनसीईआरटी ने दे दिया कि मतलब HEART FAILURE जो डिमांड को कंप्लीट नहीं कर पा रहा है, coronary artery disease में atherosclerosis की वजह से होता है, बस इतना ही बता दिया। इतना तुम रट भी लोगे, इतना सब एक्सप्लेनेशन के वो सब दो मिनट का वीडियो में तुम्हें मैं समझा सकता हूँ, बट दिस वीडियो मतलब थर्टी थ्री मिनट्स का बन चुका है अभी, मतलब थर्टी फाइव मिनट्स तक हो जाएगा। तो इतना बड़ा वीडियो है, मतलब तुम्हें कंसेप्ट मिल रहा है। इस वीडियो में तुम्हें फिजियोलॉजी भी कंप्लीट हो गया, हार्ट के हमने कुछ एनाटॉमिक भी देख लिए, एनाटॉमी भी देख लिया, तो कुछ हार्ट का फिजियोलॉजी भी देख लिया, प्लेटलेट्स आ रहे हैं तो ब्लड भी हमने देख लिया। ओके? तो यहाँ इस वीडियो में आई होप तुम्हें अच्छा खासा नॉलेज मिल गया होगा।
और तुम्हें कंसेप्ट क्लियर हुआ होगा आई होप। अगर कोई डाउट है तो प्लीज़ तुम कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। Okay, thank you.